हेलो एवरिवन मैं हूँ शब नम और आपका मेरी चैनल जगजायकर में इस्तिक्वाल है आज मैं आपके लाई हूँ सत्तु के प्राके की बनाने के लिए गर्मियों का मौसम चल रहा है कर्मिय में हम लोग सब लोग हेल्दी खाना पसंद करते हैं और सत्तु हमारी हेल्द के यह बहुत बैस्ट उप्षेन है क्योंक currents फैदा पहुंचाता है तो चलिए आज हम आपके लिए बना रही है बहुत हैं टेस्टी और सत्त्त के पॉराठ का की रेसिपी जो कि बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं चाहिए आप हम देख लेते हैं अब इसे बदाने के लिए क्या क्या चाहिए मैं यहाँ पे 10 से 12 तक पुराठे बदाऊंगी तो उसी हिसाब से मैंने सारा समान लिया है यहाँ मैंने आटा लिया है जिसे मैं थोड़ा सा नमग डाल देती हूं यह आटा जो मैंने लिया है वो गयो का नॉर्मल आटा है इसे मैंने 3-4 चमच नमग डाल दिया है और थोड़ा सा रिफाइंड आवर डाल रेते हैं आप चाहें तो देशीली का भी इस्तिमान कर सकते हैं यह हमें 2 चमच इसमें रिफाइंड आवर डाल रही हूं इससे हमारे पुराठी होते हैं बहुते सॉफ्ट बनते हैं खस्ता बनते हैं तर चलिए हम इसे अच्छे से मिक्स करते हुए तो त्यार कर लेते हैं अगर आप ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना नहीं बूलेगा यह देखे हमारे डो तयार हो चुका है इसे हम रिफ्ट के लिए रख देते हैं ब्रेस बार प्राठे बनाओंगी तो उसी इसाब से मैं सट्टू ले रही हूं चलिए यहां जो मैं सट्टू लिया है लगवक दो कटोरी के आसपास लिया है यहां मैंने प्यास, मिल्ची और धनिया, इनको बहुत ही बारिक काट लिया है, यह सब इसमें मिक्स करेते हैं, प्यास मैंने एक बड़ी साइस के लिए है, इसको मैंने बिलकुल बारिक काटा है, मिल्ची मैंने यहां पे साथ से आठ लिया है, आप अपने हिसाब से कम्या जा यह मुझे इसमें डाल देती हूं कर बाँवारी इसमें है दगे ढ़ता है यह में भी हने मंगज कमछ आधा छोटी किलेकली जोड़ा सीद है तो आप किसी भी अचार का मसाला डाल सकते हैं, यह तोगा सा टाइंगी फ्लेवा देता हैं, यहां में दो चमज भर के डाल रही हूं मसाला, विश्मम सर्सो का तेल डाल देते हैं, सर्सो का तेल अगर आप सर्सो का तेल अवाइड करते हो, तो आप नॉर्मल जो तेल यूज क निम्बु घालते हैं यहाँ एक निम्बु लिया है, इस निम्बु नहीं हो आपके लाज निम्बु नहीं हो आप अन्यम्बु पраudर को सकते हैं इसमें निम्बु घालते यह आने मिक्स कर लिया लिया और इनियसमें इन different concept living face है इसमें पानी करे इसाल वी कर लिए इसे की हल्प से ही थोड़ा बढ़ा कर लेते हैं आप चाहे तो बेरंचकले से भी बढ़ा कर सकते हैं नीदे के हम थोड़ा से इसको आट के अर्फिन्म स्ट्विंग डालते हैं मैं ऐसे कटूरी की तरह बना लिए हैं अब इसमें में दो चमच के आच स्वस स्टरफिंग डीले हूँ अब भर чист चार्व तरफ से अच्छा सीयल करना है इसको हमें अप्र से स्टरफिंग करेख सी millones और उसे ओपर से बुल कर तेना है ताके हमारे श्टरफिंग भी पहर भी न कुल कुल यह देखिए हमारा पेटा तेयार हो चुके हैं अब इसको हमें मूटा बिलने थोड़ा सा आप चाहें तो सद्टू के पराठे आपने हिसाब से बड़े चोटे किसी भी तरीके से बना सकते हैं क्या हैं आप दूरी हैं ताकि हमारा प्राठ आचसान बिल जाए इसको हमें सफ्ट हमें थें आल है अगर आप प्राठा इसको पतला करेंगे तो स्टेफिंग आपकी बाहर निकल जाएगी आपने हिसाब से इसे पतला मूटा कर सकते हैं दीखे मैंने इक प्राठा बना लिया है यह मैंने मीडियम साइस का बनाया है आप चाहे तो आयरन का तबर कभी इस्तिमाल कर सकते हैं अब जो हमने प्राठा बनाया है वह इसमें ढाल देते हैं अब इसी तरीके से हम दूसरा प्राठाइ बना लेते हैं जो तो की सी क्राएं इसको हाथ में तो असाट लगाके हम बड़ा कर लेते हैं को मैंने मीडियम ऑच पी रखा हुआ है ताकि पराठे अच्छा से क्रिस्प निए अब इसके हम कर्टोरी की तरह बना लेते हैं और इसमें प्राठे रख लेते हैं स्ट्रफिंग वे में अच्छे से बढ़नी है ताकि सब्तू के प्राठे का टेस्ट अच्छा आए अब अब जो उपर आया है इस पोशन को मंदर ही कर देते हैं प्रेंस चले प्राटा हमारा एक तरह से सिग गया है साइड हम चेंज कर देते हैं अब इसे शेखने के लिए आप रिफाइंड और या देसे कि किसी का भी इस्तिमाल कर सकते हैं इसे साइड को चैंज करते हैं यहां साइड भी तल लगा देते हो इस साइड से बहत अच्छा सिग गया है के अब इसको प्रेस करते हुं से एक दम क्रिस्प हो उसके पेरे बितार समय रहे होना कि ऐसी कमा प्राइट को लो बिर का यहां की अनुदेशनी नहीं थाखनी है चैने हैं सोटम है कमिव दोइस दूनी को ऊंड़ पर जौका hain चाहिए से में प्रेट में निकाल देते हैं और दूसरा प्राटा भी इसी तरह से सिक लेते हैं इस दिए हम एक फॉर्फ राटा कितना चतेयार हुए इसके फ्लिम को हमें मेरे मिल्डियम ही रखा है अब इसमें परश की हेल्प समतेल लगा लेते हैं अब आब हेल्थ कोईक्शेस है तो इसमें तेयर लिए खी कुछ भी आवाइड भी कर सकते हैं अब इसके हम साइड शेंज कर देते हैं ग्यास की फ्लिम को मेरे मिल्डियम ही रखा है अब इसके फ्लिम पर जदी सिख जाएंगे लेकिन अच्छे से क्रिस्प नहीं होंगे इसकोचे से प्रेस करते हुए हम सिफ्ट हैं इस देखे हैं इस प्राटा मारे कितना चा फूल रहा है अगर हमारा पराटा कही से फटा हुआ नहीं होगा तो अच्छे से फूलीगा लेकिन पराटा फट रहा है तो भी कोई परिशान होने की बात नहीं है क्योंकि इसे टेस्मे कोई चेंज नहीं आएगा तो इसको भी प्लेट में निकाल लेते हैं उसके बाद हम सारे प्राठे से बना के फिर आपको दिशॉट करके दिखाते हैं इसे मैंने सर्व किया है कची आमी और दिना की चटनी के साथ यह बहुत ही टेस्टी लेखते हैं कि इसमें सत्व फिल है यह देखिए इसमें सत्व बहुत अच्छी से फिल है जिसे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है आप भी मही राशीपी को फॉल्लो करके बनाएए और भीहार की फिमस रेसिपी चलातो के लिभी होने की साथ सब्सक्राइब बहुत होते हैं सब्सक्राइब आपको मेरे सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली नहीं वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइगन को प्रेस करना ना भूले कुसान डूल बता करधे इ। आप इसे प्रेस फिर स्री ट्राइब करते हैं और TOP उटक दूल सब्सक्राइब कैसे घ्र कृए और सब्सक्राइब झाले वेंस